दोस्तों, एक चीज़ आप सभी लोग ध्यान से समझिए कि ज़रूरी नहीं कि पूरे साल सही से मेहनत करने के बावजूद भी आप आरओ का एग्ज़ाम निकाल पाओगे, इसकी कोई गारंटी नहीं है। आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि पूरे साल आप मेहनत तो कर रहे हो, लेकिन आपको एग्ज़ाम में जो चीज़ें पूछी जाती है उस हिसाब से अगर आप नहीं पढ़ोगे तो आपका एग्ज़ाम निकलेगा नहीं। बहुत सारी छोटी-छोटी बातें होती हैं, ऐसा नहीं कि कोई बहुत बड़ी-बड़ी बातें हों, छोटी-छोटी बातें हैं। अगर आप उनको ध्यान में रखोगे तो आपकी मेहनत का रिजल्ट आपको सही से मिल जाएगा। नहीं तो मैं पर्सनली बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स को जानता हूँ जिन्होंने पिछले साल पूरे साल मेहनत करी थी। ऐसा नहीं कि पूरे साल मेहनत ना करी हो, पूरे साल उन्होंने मेहनत करी थी, लेकिन अभी जो 2024 में आरओ का एग्जाम हुआ वो उनका थोड़ा बहुत नहीं, बहुत खराब परफॉर्मेंस उनकी रही है। तो ऐसी कौन सी वजह है जिसकी वजह से मेहनत करने के बावजूद भी आजकल लोग एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं? तो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं कि जिन लोगों ने इस बार तैयारी घटना चक्र की किताबों से करी है, जैसे कि आप देख सकते हो ऐसी कोई किताब नहीं है जो मेरे पास ना हो, और मैं लगातार इन चीज़ों को एनालाइज करता रहता हूं कि जैसे मान लो इस बार का ये आरओ का पेपर है तो इस पेपर में क्वेश्चन कहाँ से पूछे गए, कौन सी किताब से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस फंसे, कहाँ से क्वेश्चंस बनाए गए। घटना चक्र की किताबों को एनालाइज किया, अरिहंत की बुकों को एनालाइज किया, एनसीईआरटी को एनालाइज किया, और पूरे पेपर में हम हमेशा ये चेक करते हैं कि कहाँ से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। हमारा जो निष्कर्ष निकला है वो मैं आपको छोटे-छोटे वीडियोस बनाकर बताता रहता हूँ, तो हमसे जुड़े रहिए। अब आप सुनिए ध्यान से कि गलती कहाँ पर हो गई। देखिए, गलती ये हो गई कि जैसे मान लो आप कोई किताब पढ़ना शुरू करते हो, तो जैसे मान लो आपने घटना चक्र की किताब को पढ़ना शुरू किया, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ घटना चक्र की इतिहास की बुक है। तो इसमें क्या दे रखा है, एक्चुअली में घटना चक्र किताब है क्या? घटना चक्र की किताब में पिछले वर्षों प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस दे रखे होते हैं विद एक्सप्लेनेशन। तो इसमें क्या, इसको पढ़ने का मतलब क्या है कि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, लेकिन इस बार ऐसा हुआ है और पिछले साल भी ऐसा हुआ था कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से एक सिंगल क्वेश्चन भी रिपीट नहीं किया है। कभी भी याद रखना, अब जब आप एग्जाम की तैयारी करोगे तो ये मान कर चलना कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कभी भी रिपीट नहीं होता है। इस वजह से आपको करना क्या है कि जैसे मान लो हमने पढ़ना शुरू किया और एक क्वेश्चन आता है, ये पूछा एक ये क्वेश्चन, एक मिनट में चेंज कर लेता हूं। हाँ, एक क्वेश्चन पूछा गया है, जलियांवाला बाग हत्याकांड से, ठीक है। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड से क्वेश्चन यूपी पीसीएस में पहले पूछा जा चुका था और वो उसका क्वेश्चन दे रखा है और उसका एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दे रखा है। तो आपको क्या करना है कि आप लोग क्या करते हो, चूंकि सब्जेक्ट बहुत ज्यादा होते हैं तो आप लोग क्या करते हो, जल्दबाजी में आपने उस क्वेश्चन को पढ़ा और उस क्वेश्चन के सॉल्यूशन को पढ़ लिया तो आपको चीज वहां पर समझ में आ गई। लेकिन गलती यहाँ पर यह हो रही है कि आपने उस पूरे टॉपिक का रिवीजन करना है जाके, आप सिर्फ उस क्वेश्चन को वहां पर समझ गए, उस क्वेश्चन को उस समय तो समझ गए हो, लेकिन उस चीज को आप कोरिलेट करके नहीं पढ़ रहे हो। मतलब जिस टॉपिक से वो जैसे ये क्वेश्चन जलियांवाला बाग से पूछा गया है तो पूरा का पूरा जलियांवाला बाग जो है पूरे टॉपिक को जाकर रिवीजन करो, ना कि सिर्फ उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को, क्योंकि वो पर्टिकुलर क्वेश्चन दोबारा नहीं पूछा जाएगा। बस यही तो गलती हो रही है। आप लोग तैयारी इस तरीके से कर रहे हो जैसे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। गलत है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको क्वेश्चंस एग्जाम में अब नहीं पूछे जा रहे हैं। आप जिस भी टॉपिक को पढ़ रहे हो वो पूरा का पूरा टॉपिक जब तक आप रिवीजन नहीं करोगे तो अब तक आपको एग्जाम में दिक्कत झेलनी पड़ेगी। एक चीज ध्यान दो, जो क्वेश्चन पिछले पांच वर्षों में पूछे गए वो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, वो टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि अगर हम देखें, ये है RO ARO 2024 को जो 11 फरवरी को जो एग्जाम हुआ था उसका ये पेपर है, और इसको हम देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन है जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जिस टॉपिक से पूछा गया था टॉपिक रिपीट किया है, लेकिन क्वेश्चन कहीं पर भी रिपीट नहीं किया है। जैसे क्वेश्चन पूछा गया इस इस बार कि एगमार्क जो होता है उससे आप क्या समझते हैं, तो अगर आप यूपी पीसीएस 2022 वाला पेपर देखोगे तो उसमें पूछा गया था इको मार्क क्या होता है, यानी कि आपको यह पता चल गया होना चाहिए कि यार अगर इको मार्क 2022 में पूछा गया था तो वो क्वेश्चन तो रिपीट होना नहीं है, वो जिस टॉपिक से है यानी कि जो मार्किंग वाला टॉपिक है, अगर उस पूरे टॉपिक को आप रिवीजन कर लोगे तो उस टॉपिक से दोबारा अगर क्वेश्चन बनेगा तो आपका गलत नहीं होगा। यानी कि इको मार्क आपको पढ़ना पड़ेगा, एगमार्क आपको पढ़ना पड़ेगा, आईएसआई आपको पढ़ना पड़ेगा, ये सारे जो मार्किंग होती है वो सब कुछ आपको पढ़ना पड़ेगा। और अगर आपने पढ़ा होता तो इस बार आरओ के एग्जाम में जो एगमार्क पूछा गया था वो वाला क्वेश्चन आप सही कर पाते। तो कहने का मतलब यही है, इसी तरीके से आपको पढ़ना है। जैसे मैं एक दो चीजें और आपको बताता हूँ। हाँ, एक देखो डिजीज दे रखी है कि मिनी माता रोग किसकी वजह से होता है, तो डिजीज पर आप देखोगे तो घटना चक्र में बहुत सारे क्वेश्चंस दे रखे हैं, लेकिन वो क्वेश्चंस रिपीट नहीं करेंगे। आपको पूरा का पूरा डिजीज टॉपिक है, मतलब मानव शरीर में कौन-कौन सी बीमारियां वायरस की वजह से, बैक्टीरिया की वजह से, जीवाणु की वजह से जो हो जाती हैं, इसके अलावा पौधों में कौन-कौन सी बीमारी हो जाती है, उस पूरे पूरे टॉपिक का आपको रिवीजन करना पड़ेगा।
तो इस तरीके से आप पढ़ना शुरू करो। एक बार और आपको बता देता हूँ, जैसे मान लो ये घटना चक्र की किताब है, आपने पढ़ना शुरू किया, अगर आपको वो चीज़ आती है तब तो उसको आगे बढ़ जाइए, अगर आपको वो चीज़ नहीं आ रही है तो उसका पूरा का पूरा टॉपिक अपने नोट्स से निकालकर आप पढ़ेंगे। इस तरीके से पढ़ोगे तो आपको बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। आप सभी को बता दूं, ये पूरी की पूरी एनालिसिस मैंने कर रखी है और हमने अपना कोर्स इसी पूरी एनालिसिस के हिसाब से बनाया है। कोई कंपलसरी नहीं, किसी को फोर्स नहीं कर रहा हूं। अगर आप खुद से ये पूरी एनालिसिस कर सकते हैं तो खुद से कर लीजिए, अगर आप खुद से ये पूरी एनालिसिस नहीं कर सकते हैं तो मेरे हिसाब से आप हमारा कोर्स परचेज कर सकते हैं, उसमें हमने पूरी एनालिसिस के साथ में इसको बनाया है। आप देख सकते हो ये है घटना चक्र की किताब। तो इस घटना चक्र की किताब को पढ़ने का जो सही तरीका है वो मैं आपको बता चुका हूं, उसी हिसाब से आप तैयारी करोगे तो आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। Thank you so much guys, समय बहुत कम है, पढ़ते रहिए।